गाइस, Current Affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 13 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि यदि आप हमारा PDF मटेरियल परचेज करते हैं तो जो भी हमारा मटेरियल है PDF फॉर्मेट में, जिसमें Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके भी शामिल है, वो सभी आपको हमारी Current Affairs funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। साथ ही आप फ्री Current Affairs क्वेश्चंस भी यहाँ पर अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो ये सभी कंटेंट है जो आपको हम प्रोवाइड कराते हैं। कोर्स परचेज करने से रिलेटेड कोई भी आपका डाउट होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 12 जनवरी को पढ़े गए Current Affairs रिवाइज कर लेते हैं। Insolvency and bankruptcy board of India, इसमें होल टाइम मेंबर हैं नवरंग सैनी। तो 5 मार्च तक ये एज अ चेयरपर्सन जो है कार्य अपना जारी रखेंगे। जो insolvency and bankruptcy board of India है, इसके चेयरपर्सन का भी एडिशनल चार्ज इन्हीं को दिया दिया हुआ है, तो ये 5 मार्च तक इस पोजीशन पर बने रहेंगे। हैतम अल गाइस, ये organisation of the petroleum exporting countries यानी कि ओपेक, इसके नए सेक्रेटरी जनरल होंगे। इंडिया का first mobile honey processing van ये KVIC द्वारा उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद के सिरोरा विलेज में लॉन्च किया गया। टाटा ग्रुप आईपीएल का नया टाइटल स्पॉन्सर होगा, ये वीवो को रिप्लेस करेगा। केवड़िया रेलवे स्टेशन गुजरात, इसका नाम एकता नगर रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। अरुण कुमार चटर्जी किर्गिस्तान में भारत के नेक्स्ट एम्बेसडर होंगे। आसाम ने नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के साथ 2000 करोड़ रुपए के डेयरी प्रोजेक्ट्स के लिए एमओयू साइन किया है। उड़ीसा सरकार ने गवर्नमेंट जॉब्स के लिए अप्लाई करने वाले कैंडिडेट्स की जो अपर एज है इसको 32 साल से बढ़ाकर 38 साल कर दिया है। इंडिया ने आईएनएस विशाखापट्टनम से ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया। भारत सुब्रमण्यम भारत के तिहत्तरवें चेस ग्रैंड मास्टर बने। सतीश अडिगा, इन्हें आईसीएमआर के डॉक्टर सुभाष मुखर्जी अवार्ड के लिए सिलेक्ट किया गया है। एक्सिस बैंक ने मिंकासू पे के साथ टाई अप किया है। लेजी पे ने एसबीएम बैंक के साथ पार्टनरशिप करके लेजी कार्ड लॉन्च किया। अनूप बागची, इनको आईसीआईसीआई बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में फिर से अपॉइंट किया गया। टाटा कैपिटल ने फ्लेक्सी प्लस लोन्स लॉन्च किया है। नेशनल यूथ डे हर साल 12 जनवरी को मनाया जाता है।
The power of the dog, ये जो ड्रामा सीरीज है इसने बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा ये अवार्ड जीता है, किसमें? Seventy ninth golden globe awards 2022 में। चलिए देख लेते हैं अब 13 जनवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पंजाब के दौरान सुरक्षा चूक की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित पैनल की अध्यक्षता कौन करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है। So Indu Malhotra will chair the panel set up by the Supreme Court to investigate the security lapse during Prime Minister Narendra Modi's Punjab visit. मैं हिंदी वाला फिर से पढ़ देता हूं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पंजाब दौरे के दौरान हुई सुरक्षा चूक की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा गठित पैनल की अध्यक्षता कौन करेगा? सही आंसर ऑप्शन डी है, इंदु मल्होत्रा। देखिए, आप सभी जानते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पंजाब विजिट के दौरान कुछ सिक्योरिटी लैप्सेज हुए, जिसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी बनाई है। इस कमेटी की अध्यक्षता रिटायर्ड कोर्ट जज जस्टिस इंदु मल्होत्रा करेंगी। इनके अलावा director general of national investigation agency, director general of security of Punjab and registrar general of Punjab and Haryana high court इस कमेटी के मेंबर रहने वाले हैं। तो ये जो पूरा सिलसिला है ये 5 जनवरी को शुरू हुआ था। 5 जनवरी को फिरोजपुर में कुछ प्रोटेस्टर्स ने फ्लाईओवर को ब्लॉक किया हुआ था। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के नए चेयरमैन कौन होंगे? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है। So S Somanath will be the new chairman of the Indian Space Research Organisation. तो देखिए जो एस सोमनाथ हैं ये एमिनेंट, एमिनेंट मतलब जाने माने, प्रख्यात, ये रॉकेट साइंटिस्ट हैं, साथ ही एरोस्पेस इंजीनियर हैं। तो ये इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी इसरो के नए चेयरमैन होंगे। मैंने ऑफिशियल साइट पर भी देखा कि इनका पूरा नाम क्या है, आगे ऐसे ही लिखा हुआ था, है ना। मुझको जैसे ही मालूम चलता है तो मैं आपको ये भी अपडेट करूंगा, पता होना चाहिए कि फुल नाम क्या है उनका। तो देखिए आपको ये जानना चाहिए इसरो के ये टेंथ चेयरमैन होंगे। तो ये सभी बारीकी पॉइंट आपको जानने हैं कि कौन से नंबर के चेयरमैन होंगे। आजकल क्वेश्चन इसी तरह से पूछ ले जाते हैं। और इससे पहले ये विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर तिरुवनंतपुरम केरला इसके डायरेक्टर के रूप में कार्य कर रहे थे। आपको जानना चाहिए ये के सिवन को रिप्लेस करेंगे जो कि साल 2018 से इस पद पर काबिज हैं। इसरो के बारे में आप सभी जानते हैं, हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु कर्नाटक में है और फाउंडर विक्रम साराभाई रहे हैं इसके। और इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, फिफ्टीन अगस्त 1969 को हुई थी। ये जो फाउंडेशन ईयर है ये पूछ लिया जाता है एग्जाम में, याद रखेंगे 1969।
डेविड सासोली, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस संगठन के अध्यक्ष थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। David Sassoli, who passed away recently, was the president of European Parliament. तो देखिए यूरोपियन पार्लियामेंट के इनक्यूम्बेंट प्रेसिडेंट थे डेविड सासोली, यानी कि अभी भी ये प्रेसिडेंट थे और इनका जो है निधन हो गया है। आपको जानना चाहिए ये इटली से थे, इटालियन पॉलिटिशियन और जर्नलिस्ट थे, जो कि 3 जुलाई 2019 तक, इस साल अभी मतलब जनवरी 2022 तक इस पद पर काबिज रहे। आपको जानना चाहिए जो ये यूरोपियन पार्लियामेंट, इसका हेडक्वार्टर्स स्ट्रासबर्ग फ्रांस में है और इसका एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस लग्जमबर्ग सिटी में है। तो अब इनका तो निधन हो गया है, तो अब एक्टिंग प्रेसिडेंट के रूप में कार्य कर रहे हैं रोबर्टा मेट्सोला। अगली पीढ़ी के ग्राहक अनुभव को आगे बढ़ाने के लिए किस बैंक ने गूगल के साथ सहयोग किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी होगा। So RBL Bank has collaborated with Google to advance next generation customer experience. तो देखिए नेक्स्ट जनरेशन जो है, अगली पीढ़ी जो है उसको एक अच्छा एक्सपीरियंस मिले बैंक का, डिजिटलाइज रूप से सब कुछ मिले, तो उसके लिए आरबीएल बैंक ने गूगल के साथ एक पार्टनरशिप की है। तो आपको जानना चाहिए आरबीएल बैंक का एक ये एबेकस 2.0 ये प्रोडक्ट है, ठीक है, जिसका मकसद क्या है कि जो प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज हैं ये डिजिटली कस्टमर्स को प्रोवाइड कराई जाए। तो याद रखेंगे एबेकस 2.0 ये आरबीएल बैंक से संबंधित है। बाकी आप जानते हैं आरबीएल बैंक का हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में, सीईओ और एमडी इसके राजीव आहूजा है। टैगलाइन है अपनों का बैंक। किस राज्य सरकार ने जिले में नेपाल सीमा के पास स्थित चार गांवों को राजस्व गांव घोषित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है। So Uttar Pradesh state government declared four villages located near the Nepal border in the district as revenue villages. जानेंगे इसके बारे में। तो देखिए उत्तर प्रदेश सरकार ने चार विलेजेस को जो कि नेपाल बॉर्डर के पास के डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, इनको रेवेन्यू विलेजेस का दर्जा दिया है। कौन कौन से हैं ये? भवानीपुर, तेदिया, डाकिया और बिछिया। तो ये मिहिनपुरवा तहसील में यहाँ पर स्थित है और ये सभी विलेज जो है वनतगिया विलेजेस हैं, ठीक है। अब देखिए वनतगिया क्या है? वनतगिया कम्युनिटी में जो है वो लोग आते हैं जिन्हें म्यांमार से लाया गया था। किस लिए? टू प्लांट ट्रीज, ट्रीज लगाने के लिए उनको लाया गया था। बाकी आपको जानना चाहिए रेवेन्यू विलेज क्या होता है। तो देखिए रेवेन्यू विलेज छोटे छोटे एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन होते हैं जिनके बॉर्डर जो है डिफाइंड रहता है और एक रेवेन्यू विलेज में कई सारे छोटे छोटे आप कह सकते हैं उपग्राम है ना, या फिर हैमलेट्स हो सकते हैं। जो विलेज एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस होता है, ऑफिसर होता है, वही रेवेन्यू विलेजेस का हेड ऑफिसर होता है।
अच्छा, साथ ही जब नेपाल की बात हो रही है, आपको जानना चाहिए कि नेपाल के साथ कौन से भारतीय स्टेट्स बॉर्डर शेयर करते हैं। तो पांच इंडियन स्टेट्स यहाँ पर बॉर्डर शेयर करते हैं, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल एंड सिक्किम। तो इस तरह के जो फैक्ट्स हैं ये आपके एसएससी, रेलवे या फिर जो अदर वन डे एग्जाम्स होते हैं आपके स्टेट गवर्नमेंट के, उनमें पूछ लिया जाता है। म्यांमार के उस राजनेता और नोबेल पुरस्कार विजेता का नाम बताइए जिन्हें चार साल जेल की सजा सुनाई गई है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है। So politician and Nobel laureate from Myanmar Aung San Suu Kyi was sentenced to four years jail. तो देखिए फिर से इन्हें सज़ा सुना दी गई है। तो आप जानते हैं म्यांमार में मिलिट्री का शासन है, तो इन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में नोबेल पीस प्राइज़ जीती हुई ऑंग सान सू की, जो कि पहले से जेल में बंद है, इनको चार साल की और सज़ा सुनाई है। किस लिए? इनके पास अनलाइसेंस्ड वॉकीज टॉकीज मिला है। वॉकी टॉकीज आप जानते होंगे, वो जो बात करने के लिए यूज़ होता है ना, मोबाइल टाइप का होता है, तो ये अनलाइसेंस्ड के पास पाया गया है। हालांकि ये तो एक बहाना है, इनको सज़ा सुनानी थी, ऐसा कहा जा रहा है। बाकी आपको जानना चाहिए म्यांमार की कैपिटल नेपिडॉ है और करेंसी है म्यांमार क्यात। प्रेसिडेंट मिंत सुए हैं जो कि एक्टिंग है, एक्टिंग प्रेसिडेंट है, और प्राइम मिनिस्टर है मिन ऑंग ह्लाइंग। जैसे हमने नेपाल का देखा, उसी तरह आपको जानना चाहिए म्यांमार के साथ कौन कौन से भारतीय राज्य बॉर्डर शेयर करते हैं। तो चार north east Indian states Myanmar के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। कौन कौन से? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम एंड मणिपुर। पहली बार अमेरिकी सर्जनों ने किस जानवर के हृदय को मानव रोगी में प्रतिरोपित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए है। In a first US surgeons transplanted pig's heart into human patient. तो देखिए यूनाइटेड स्टेट्स की university of Maryland medical centre के डॉक्टर्स ने जो पिग होता है, जो सुअर होता है, उसके दिल को एक मनुष्य जो पेशेंट है उसके अंदर ट्रांसप्लांट किया है। और इन पेशेंट का नाम है डेविड बेनेट, सत्तावन साल के हैं और फिलहाल ये बिल्कुल सही जो है कार्य कर रहे हैं, मतलब सही रिस्पॉन्स कर रहे हैं जो ये ट्रांसप्लांट हुआ है उसके बाद। असम पुलिस शिशु मित्र ने स्कॉच पुरस्कार जीता है। स्कॉच अवार्ड की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है। So Assam police Shishu Mitra won Skoch award. Skoch award was instituted in 2003। जानेंगे इसके बारे में। देखिए स्कॉच अवार्ड कई तरह की कैटेगरी में मिलता है, आपने पढ़ा भी होगा। तो आसाम पुलिस शिशु मित्र को स्कॉच अवार्ड मिला है। साथ ही जो आसाम का ये कछार डिस्ट्रिक्ट शायद इसको बोलेंगे, है ना, कछार डिस्ट्रिक्ट। तो आसाम का ये जो सदर्न आसाम का जो कछार डिस्ट्रिक्ट है, इसमें कुपोषण से कॉम्बैट करने के लिए जो छः मंथ से पाँच साल के बच्चों में जो कुपोषण होता है तो उससे लड़ने के लिए एक मिशन चलाया गया, उसको भी स्कॉच अवार्ड दिया गया है। इसी के साथ साथ फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी, इसको भी Skoch award in silver category जो है दिया गया है। तो ये तीनों पॉइंट आप याद रखेंगे, स्कॉच अवार्ड से संबंधित है। बाकी आपको जानना चाहिए स्कॉच अवार्ड साल 2003 में इंस्टीट्यूट किया गया था। किस राज्य ने उच्च शिक्षा विभाग के तहत सहायता प्राप्त कॉलेज कर्मचारियों के मातृत्व को 90 दिन से बढ़ाकर 180 दिन कर दिया है? सही आंसर ऑप्शन ए है। So Odisha has extended the maternity from 90 days to 180 days of aided college employees under higher education department. देखिए उड़ीसा गवर्नमेंट ने क्या किया है, जो मैटरनिटी लीव होती है वो पहले 90 दिन डेज की थी, अब उसको 180 डेज कर दिया गया है। बाकी आपको जानना चाहिए उड़ीसा के गवर्नर गणेशी लाल है, कैपिटल भुवनेश्वर है और चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने नई लॉन्च की गई अगरतला जिरीबाम अगरतला जनशताब्दी एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई है। यह किन दो राज्यों के बीच पहला रेल लाइन कनेक्शन है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है। Railway minister Ashwini Vaishnaw flagged off newly launched Agartala Jiribam Agartala Jan Shatabdi Express. It is the first rail line connection between Tripura and Manipur. तो देखिए त्रिपुरा एंड मणिपुर के बीच में पहला लाइन कनेक्शन है और इसका नाम है अगरतला जिरीबाम अगरतला जन शताब्दी एक्सप्रेस। तो हमारे रेलवे मिनिस्टर हैं अश्विनी वैष्णव, इन्होंने इसको हरी झंडी दिखाई है। चालू वित्त वर्ष में दिसंबर में भारतीय कंपनी द्वारा बाहरी एफडीआई कितने प्रतिशत जो है गिरी है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी होगा। हिंदी इसका सही ट्रांसलेट नहीं हो पाया है, माफ़ कीजिएगा। मैं इसको जो पीडीएफ सब्सक्राइबर्स हैं उनको जो है सही करके आपको सेंड करूंगा, माफ़ी चाहूँगा। बाकी मैं आपको हिंदी में समझा दूंगा इसका क्वेश्चन का मतलब क्या हुआ है। तो देखिए ऑप्शन आपका सी है। Outward FDI by Indian companies fell by over eight percent in December in the current fiscal. देखिए इसका मतलब क्या हुआ समझेंगे। देखिए एक तो आपने सुना होगा इनवर्ड एफडीआई। इनवर्ड एफडीआई का मतलब क्या हुआ, बाहर से जो पैसा, बाहर की कंपनियों ने जो पैसा भारत में लाया है, भारत में इन्वेस्ट किया, उसको बोलते हैं इनवर्ड एफडीआई। दूसरा है आउटवर्ड एफडीआई, यानी कि हमारी कंपनियों ने जो पैसा बाहर भेजा है, हमारी कंपनियों ने जो पैसा दूसरे देशों में लगाया है, उसके बारे में यहाँ पर बात हो रही है। तो जो हम जो जो हमारे यहाँ की कंपनियां हैं उन्होंने बाहर जो पैसा लगाया है उसमें जो है गिरावट आई है। कितने परसेंट की? एट परसेंट की गिरावट आई है यदि हम दिसंबर महीने की बात करें तो 2.05 बिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट हुआ है। जबकि अगर हम पिछले साल की बात करें, दिसंबर 2020 की बात करें, ये पिछले से पिछले साल की बात करें, ये दिसंबर 2021 तक की बात हो रही है, है ना। तो दिसंबर 2021 में जो इन्वेस्टमेंट था हमारी कंपनियों का बाहर में वो 2.05 बिलियन यूएस डॉलर का था और दिसंबर 2020 में 2.23 बिलियन यूएस डॉलर का था, है ना। तो गिरावट आई है, तो यही यहाँ पर बताया गया है। ई गवर्नेंस 2021 पर 24वां राष्ट्रीय सम्मेलन किस स्थान पर सफलतापूर्वक संपन्न हुआ? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है। So twenty fourth national conference on e governance 2021 successfully concludes at Hyderabad. तो देखिए, department of administrative reforms and public grievances and ministry of electronics and information technology, इन्होंने तेलंगाना सरकार के साथ मिलकर twenty fourth conference on e governance 2021 इसको हैदराबाद तेलंगाना में ऑर्गेनाइज किया है और इसका थीम रहा India's ticket digital governance in a post pandemic world. Bharat में संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम ने पीएम पोषण योजना की प्रभावशीलता बढ़ाने के लिए किस संगठन के साथ भागीदारी की है? सही आंसर ऑप्शन डी है। The UN World Food Programme in India has partnered with the Akshaya Patra Foundation to enhance the effectiveness of the PM Poshan scheme. तो देखिए, आप सभी जानते हैं मिड डे मील स्कीम को बोला जाता है प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण। तो इसकी जो इफेक्टिवनेस है इसको बढ़ाने के लिए अक्षय पात्रा फाउंडेशन और United Nations World Food Programme इन दोनों ने ही पार्टनरशिप की है। बाकी आपको जानना चाहिए जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है इसका हेडक्वार्टर्स रोम इटली में है और साल 2020 में इसको नोबेल पीस प्राइज से भी सम्मानित किया गया था। 1961, 1961 में इसकी स्थापना हुई थी। किस देश के हरफनमौला खिलाड़ी क्रिस मॉरिस ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है। So South Africa's allrounder Chris Morris retired from all forms of cricket. तो देखिए, साउथ अफ्रीका के ऑलराउंडर हैं क्रिस मॉरिस, इन्होंने सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। 2016 में इन्होंने टेस्ट डेब्यू किया था, 4 गेम्स इन्होंने खेले, 173 रन बनाए, 12 विकेट्स लिए। और यदि हम ओडीआईज की बात करें वनडे इंटरनेशनल की, तो 52 वनडे इंटरनेशनल खेले और 48 विकेट्स लिए, 23 टी ट्वेंटी खेले और 34 विकेट्स लिए। साथ ही इन्होंने रन भी स्कोर किया, आप देख सकते हैं वनडे में 467 और टी ट्वेंटी में 133। डॉक्टर जितेंद्र सिंह द्वारा लॉन्च किए गए राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 का विषय क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है। So integrated approach in S N T for sustainable future is the theme of National Science Day 2022 as launched by Doctor Jitendra Singh.
जानेंगे इसके बारे में। तो देखिए जितेंद्र डॉक्टर जितेंद्र सिंह के बारे में आप जानते हैं कि union minister of state independent charge science and technology हैं, minister of state independent charge earth sciences हैं, एम ओ एस पी एम ओ हैं, personnel public grievances, pensions, atomic energy and space, ये सभी दायित्व डॉक्टर जितेंद्र सिंह के पास हैं। तो इन्होंने जो नेशनल साइंस डे 2022 में जो मनाया जाएगा उसका थीम लॉन्च किया है। तो क्या है theme? Integrated approach in S N T for sustainable future. आपको जानना चाहिए जो नेशनल साइंस डे है ये हर साल 28 फरवरी को हम मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? रमन इफेक्ट की जो डिस्कवरी है उसको जो है याद रखने के लिए, उसको सम्मान देने के लिए। आपको बता दें भारत सरकार नेशनल साइंस डे 1986 से मनाती आ रही है। आपको जानना चाहिए कि 28 फरवरी को ही जो सर सी वी रमन हैं उन्होंने रमन इफेक्ट की डिस्कवरी को अनाउंस किया था, जिसके लिए उन्हें साल 1930 1930 में नोबेल प्राइज भी दिया गया। भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है। So Harshali Malhotra has been honoured with Bharat Ratna doctor Ambedkar award. तो बजरंगी भाईजान मूवी में आप सभी जानते हैं हर्षाली मल्होत्रा थी, बच्ची का रूप जिन्होंने किया था। तो भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2022 से इन्हें सम्मानित किया गया है और ये पुरस्कार इन्होंने जो महाराष्ट्र गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी से प्राप्त किया। तो जो गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र है इसके द्वारा Bharat Ratna doctor Ambedkar national award 2022 दिया गया है बाबा साहेब अंबेडकर के सम्मान में। सभी के लिए अफोर्डेबल एलईडी द्वारा उन्नत ज्योति उजाला कब लॉन्च किया गया था? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है। So Unnat Jyoti by affordable LEDs for all was launched on January 5, 2015। किस लिए हमने क्वेश्चन लिया है? क्योंकि Ujala completes seven years of energy efficient and affordable LED distribution. तो देखिए आपको जानना चाहिए, सब पूछा जा सकता है कि हाल ही में चार स्कीम दे दी गई, हाल ही में किस स्कीम ने सात साल पूरे किए हैं। उनमें कुछ तीन ऑप्शन आपके ऐसे होंगे जो कि उस तरह की स्कीम होंगी जो अभी 2017, 18, 19 में लॉन्च की गई होंगी, और एक ऑप्शन होगा आपका उजाला। तो इस तरह से भी क्वेश्चन बन जाता है। देखिए उजाला स्कीम ने हाल ही में सात साल पूरे कर लिए। उजाला की फुल फॉर्म है Unnat Jyoti by affordable LEDs for all. तो ये 5 जनवरी 2015 को प्राइम मिनिस्टर द्वारा लॉन्च की गई थी और इसका उद्देश्य वही है कि देश भर में जो है एलईडीज, जो एलईडी बल्ब होते हैं उनको डिस्ट्रीब्यूट करना, कम रेट्स में डिस्ट्रीब्यूट करना, ताकि बिजली की भी बचत हो। साथ ही domestic manufacturing of LED bulbs इसको बढ़ाना।
अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. World Hindi Day is observed on which day? Answer is January 10th। Ganga Sagar island is located in which state? Answer is West Bengal. और गंगा सागर मेला भी इसी से संबंधित है वेस्ट बंगाल से। India Museum has been inaugurated in which city? Answer is Hyderabad. Which state has become the first LPG enabled and smokes free state in the country? Answer is Himachal Pradesh. The Ministry of External Affairs selected which company for the second phase of Passport Seva program? Answer is Tata Consultancy Services TCS. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिए हैं। फ्रेंड्स, इसी तरह से आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करते रहें, ठीक है। अच्छा लगता है जब आप लोग पार्टिसिपेट करते हैं, आंसर देते हैं। एक क्वेश्चन का आंसर तो आप दे ही सकते हैं, इतना तो कर ही सकते हैं। चलिए देखते हैं आज के इंग्लिश के शब्द। At least 21 stranded snow tourist die at Pakistan hill station. तो हमारा शब्द है स्ट्रैंडेड। देखिए अभी हेडलाइन में स्टैंडर्ड लिखा हुआ ना है तो आप अपने आप अनुमान लगा सकते हैं इसका मतलब क्या है, लेकिन अगर ये आपको अलग से दिख जाएगा ना शब्द स्टैंडर्ड का मतलब क्या है तो आप नहीं बता पाएंगे, है ना। तो इस तरह से हमें देखना है। स्टैंडर्ड का मतलब होता है फंसे हुए, है ना। तो देखिए यहाँ पर दोबारा देखेंगे, इसकी डेफिनेशन देखेंगे, unable to leave somewhere because of a problem such as not having any transport और मनी। देखिए कहीं पर फंस जाना, क्यों फंस जाना? या तो वहाँ पर ट्रांसपोर्ट का आपके पास साधन नहीं है, ट्रांसपोर्ट या तो चल नहीं पा रहा है, या फिर आपके पास पैसे नहीं है, उसको बोलते हैं स्ट्रैंडेड, है ना। अभी हमने एक क्वेश्चन जो सबसे पहला पढ़ा था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का कमेटी से संबंधित, उसमें लिखा हुआ था कि प्रधानमंत्री का जो पूरा कॉन्वॉय है, उनका जो, जो पूरा उनका जो चला था, पूरा जो दल चला था गाड़ी के साथ, वो स्टैंड स्टैंडर्ड रहा, है ना, फिरोजपुर में, यानी कि वो रुका रहा, फंसा रहा, क्योंकि आगे क्या चल रहा था, प्रोटेस्ट चल रहा था। तो स्टैंडर्ड इस तरह से यूज होता है। जैसे आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, he left me stranded in town with no car and no money for a bus. उसने मेरे को जो है फंसा हुआ छोड़ दिया बिल्कुल, है ना, मतलब कहीं का नहीं छोड़ा, मैं ना इधर जा सकता ना पीछे जा सकता, क्योंकि ना तो मेरे पास कार थी और ना ही मेरे पास पैसे थे कोई बस लेने के लिए। दूसरा शब्द है हमारे पास India to export mango to US after hiatus. ये बहुत प्यारा शब्द है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार आपको देखने के लिए भी मिल जाएगा। तो हमारा शब्द है आज का हाइटस। देखिए इंडिया जो है लगभग दो साल के बाद यूएस को मैंगो एक्सपोर्ट करेगा। तो ये जो दो साल बीच में रुके रहे ना, जो गैप आया है दो साल, इसको बोलते हैं हाइटस। कोई भी एक्टिविटी है उसमें यदि बीच में गैप आ जाए तो उसको आप बोलते हैं हाइटस। देखिए यहाँ पर देखें, a short pause in which nothing happens or is said or a space where something is missing. जैसे आप ये देखते हैं, the company expects to resume production of the vehicle again after a two month hiatus. यानी कि कोई कंपनी है उसमें जो है दो, दो दो महीने से काम उसमें बंद था। आप ऐसा कह सकते हैं कि लॉकडाउन लग गया था और एम्प्लॉयज़ भी नहीं आ रहे थे, कुछ नहीं आ रहे थे, ना ही प्रोडक्शन हो रहा था। तो दो म-, दो महीने का बीच में गैप रहा ना, मतलब बंद रहा, कोई एक्टिविटी नहीं हुई, उसको बोलते हैं हाइटस। तो अब दो मंथ के हाइटस के बाद उन्होंने अपना कार्य शुरू किया है। आई होप आप समझ गए होंगे। आप ऐसा कह सकते हैं कि आप एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे थे और एक साल आप, अ, जो है बीच में एक साल का आपने गैप कर लिया, यानी कि आपने कुछ नहीं किया उसमें। एक साल बाद फिर से आपने तैयारी शुरू की, तो आप कहेंगे after one year hiatus I started again, I started my preparation again for banking exams, है ना। तो इस तरह से आप बोल सकते हैं। हाइटस का मतलब क्या हो गया? गैप, जो बीच में एक्टिविटी आपकी रुकी रही। चलिए देखते हैं आज के assignment questions. What is Seema Bhawani? Who is Kazakhstan's current president? Who will captain India in the ICC Women's World Cup 2022? Who is widely considered to be India's first Muslim women teacher? Name the tennis star whose visa was restored by Australia after it was cancelled by the country. तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ और फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.